हेलो दोस्तों तो आप सबसे पहले ये बताइए कि ब्रेड किस चीज़ की है? पहले ये कमेंट करिएगा और ये ब्रेड देखने में कितनी अच्छी लग रही है। तो सोचिए खाने में कितनी अच्छी लगी होगी। और ये फिर मेरी कमेंट पे मैंने बनाया है, मेरे सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था तो वही मैंने रेसिपी लाई लाई। जिसकी कमेंट है ना, प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि आप एक बार मेरे कमेंट बॉक्स में ये बताना कि आप कहाँ से हैं, क्योंकि मुझे भी तो जाननी चाहिए कि मेरे व्यूअर कहाँ से होते हैं, कहाँ से रहते हैं, कहाँ पर रहते हैं, क्या क्या कमेंट करते हैं। तो ये आपके डिमांड पर मैंने लिया है। तो चलिए आज मैं नाम बता ही दूँ, ये पूरी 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 हंड्रेड परसेंट रावा की है ना, यकीन आया ना, ये रावा की है ब्रेड। आप भी ताजुब खा जाएँगे कि रावा की इतनी अच्छी हंड्रेड परसेंट। पूरी वीडियो पर बने रहिए, आखिरी तक देखिए कि ये कैसी ब्रेड है। और मुझे स्लाइस करने में इतनी अच्छी लग रही थी, मुझे यकीन भी नहीं था। मैं ब्रेड बहुत बनाती हूँ, पर मैंने बोला चलो रावा की चलो ठीक है बनाते हैं। तो मैंने अपने दिमाग में अपनी चाबी लगाई और फटाक से मैंने आपके लिए रावा की ब्रेड बना दी। तो कमेंट बॉक्स में जाइए और फटाफट बताइए कि ये रेसिपी किसने कमेंट किया था और कहाँ से वो है। तो चलिए मैंने ये रावा ले लिया, वाइट रावा जो होती है ना, तो रावा मोटी हो या पतली हो कोई रावा ले लीजिए और मिक्सर जार में इसे अच्छे से बारीक पीसिए, हो सके तो चाल के फिर से पीस लीजिए। तो मैंने मिक्सर जार में इसे अच्छे से बारीक से पीस के पाउडर बना लिया। अगर आपके मिक्सर कम काम करते तो उसे एक बार चाल के फिर से उसे दोबारा पीस लीजिए। अब मैं क्या करूँगी, इसमें अच्छे से गूंद लूँगी और पूरी मेजरमेंट मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी। अगर लिखने में थोड़ा लेट भी हो जाता है तो आप टेंशन मत करिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। मैं थोड़ी बिजी होती मैं ज़रूर ज़रूर लिखूँगी, लिख के डाल दिया करूँगी। और हाँ, कमेंट तो बहुत से है, इतने कमेंट लोगों के हैं कि ये बनाइए ये बनाइए। मैं कमेंट पे काम करती हूँ, आप लोग जैसा कमेंट करते वो रेसिपी मैं लाती हूँ। तो देखिए मैं इसे गूंद के छोड़ दूँगी कम से कम तीन से चार घंटा। तो गूंद के मैंने इसे तीन चार घंटा छोड़ दूँगी, फिर इसके बाद दिखाऊँगी कि इसको क्या करना है। इसको कहीं गर्म जगह पर नहीं रखना, बस गूंद के छोड़ दीजिए, ढक दीजिए और ढक के इसे छोड़ दीजिए। पर ये ब्रेड इतनी हेल्दी, पूरी की पूरी प्योर, मतलब कि ये रावा से बनी है, आपको भी यकीन नहीं होगा। तो देखिए मैंने क्या क्या गूंद लिया था, चार पाँच घंटा मेरे पास हो गया था, मेरे को टाइम मिल गया था तो मैंने इसे छोड़ दिया चार पाँच घंटा। अब मैं काउंटर पर थोड़ा सा तेल लगा दूँ। आपको पता है मैं काउंटर पर ही ब्रेड बनाना मुझे सबसे अच्छा लगता है, तो मैं काउंटर पर बनाती। इसके बाद सारे चीज़ों को यहीं डालना, yeast डाल दिया, नमक डाल दिया, मैंने यहाँ शक्कर डाल दिया, मैंने यहाँ डाल दिया milk powder और थोड़ा थोड़ा करके यहाँ तेल डाल के गूंदूंगी, ज़्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा कर। कभी भी देखिए अगर आपके पास ड्राई एक्टिव है ना yeast तो चलेगा, पर उसको कैसे इस्तेमाल करना आप कमेंट करना तो मैं बता दूंगी, पर मेरे पास इतनी टाइम नहीं है, इसलिए मैं हमेशा इंस्टेंट रखती हूँ। इंस्टेंट क्या है ना कि उसको कुछ भी नो करने की ज़रूरत नहीं होती। बाकी yeast को फूलने की टाइम चाहिए, मेरे पास नहीं रहता, मैं फटाक से सारे चीज़ों को एक ही में डालती हूँ और गूंद के रेडी रखती हूँ। इसलिए मैं इंस्टेंट बोलती हूँ कि इंस्टेंट लिया करिए, सबसे अच्छा रहता है। बस इसमें डालिए, मिक्स करिए, गूंदिए, खुद ही फूल जाएगी डो आपकी। तो चारों तरफ से मिलाते हुए क्या है ना कि मेरी शक्कर थोड़ी बड़ी वाली है, पर मैं बोलूँगी आप पाउडर शुगर लेना, खासकर इसमें।
मैं बोलूँगी रावा में पाउडर शुगर लेना, क्योंकि वैसे इसमें जाली बनेगी। लेकिन शक्कर मैं इसलिए लेती हूँ कि शक्कर जितनी आप गूंदते हैं ना उतनी अच्छी जालियाँ बनती हैं, इसलिए शक्कर में खड़े लेती हूँ। पर मेरी शुगर थोड़ी ज़्यादा मोटी थी और बीच बीच में मैं तेल डाल के इसे अच्छे से गूंदूँगी। तो मैं इसे कम से कम आठ से दस मिनट गूंदूँगी, कम से कम, क्योंकि रावा का है, याद रखें। फिर भी रावा का ब्रेड आपने पहले ही देखा कि कैसा बना हुआ है, तो कम से कम, और इस वीडियो में मुझे कम से कम बहुत से बहुत से लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर चाहिए, क्योंकि इतनी एफर्ट पर मैं यहाँ वीडियो बनाती हूँ। आप लोग की जितनी कमेंट होती है ना मैं लिख लेती हूँ, फिर पारा पारा जैसे जैसे आपकी लाइन आती है, नंबर आते हैं, वैसे वैसे मैं अपनी वीडियो बनाती हूँ। तो मैं आप लोगों को कमेंट पे ही काम करती हूँ। बहुत लोगों ने बहुत से कमेंट किया, जब से मैंने चैनल शुरू किया तब से बहुत कमेंट आता है, कमेंट पे मैं काम करती हूँ। तो ये देखिए मैंने इसे गूंद के रेडी कर लिया, दस बारह मिनट मेरी रेडी हो गई थी। अब मैं क्या करूँगी, देखिए पूरी स्मूथ हो गई। मैंने काउंटर पे ही गूंदा, मैंने इसे मशीन पे नहीं। और इसमें भी ये देखिए विंडो टेस्ट मैंने कर लिया। आपको लग रहा है, आप बोलेंगे कि ना जैसे मैंने बोला वैसे आप बनाइए। विंडो टेस्ट इसमें भी हो गए इतनी अच्छी, लेकिन कोशिश करिएगा कि रावा को अच्छे से पाउडर बना लीजिएगा। तो देखिए मैं इसे सेट होने के लिए रख दूंगी बाउल में, और इसे जब तक ये डबल नहीं होगा तब तक इसे इसी में रहने देना। तो डबल होने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए डबल हो गया। काउंटर पर मैंने थोड़ा सा तेल ले लिया और मैंने टीन में अपना पेपर लगा दिया था। पेपर की ज़रूरत नहीं है, पर मैं पेपर इसलिए लगाती हूँ कि आप लोगों के पास अगर नया टीन हो ना तो उसमें पेपर ज़रूर लगाइए। और ये देखिए हल्के हाथों से बस मैं कुछ नहीं करी, हल्के हाथों से मैंने दबा दिया। और ये टीन है मेरी, मैंने टीन के बारे में ना पहले एक वीडियो डाल दिया, आप वहाँ से जाके देखना, जितनी भी टीन हो ना मैंने सब उसमें डाल दिया है। तो ये कम वाले मेजरमेंट है, जैसे बड़ी वाली है ना ब्रेड, छोटी वाली है, ये पंद्रह सोलह पीस बनने वाली ब्रेड है, मीडियम साइज वाली। तो दो मैं इसमें डाल दूंगी लंबे। मैंने बहुत से ब्रेड आप लोगों को सिखाया, बहुत से ब्रेड सिखाया है, उसमें सबसे अलग और हटके भी ब्रेड है, एक एक से मैंने सिखाया ब्रेड। आप कमेंट करके बताना कि ये रेसिपी कैसी लगी। तो ये देखिए मैं इसे अच्छे से फैला दूंगी, फैलाने के बाद मैं इसे रख दूंगी डबल होने के लिए। तो डबल होने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए डबल हो गया था, मैंने इसकी इस बार ढक्कन लगा के दिखाया, क्योंकि उस बार मैंने ढक्कन लगा के नहीं दिखाया था, क्योंकि मैंने बोला बहुत लोगों के पास ढक्कन वाला नहीं होता है। तो ढक्कन लगा कर रख दिया, मैं इसे बेक करूँगी। तो बेक करी थी मैंने, देखिए इसे मैंने बेक किया था अपने ओटीजी में 200 डिग्री पर 45 मिनट के लिए। मैंने 45 से 50 मिनट के लिए बेक किया था, पर मैं रात में बेक करी थी ना, तो मैं ओटीजी में इसे छोड़ दी थी। पर याद रहे मैं टीन से निकाल के बाहर ओटीजी में छोड़ दी थी, सुबह मैंने टीन में रखा था। अब मैं आपके सामने इसे स्लाइस करके दिखा रही हूँ। पर कभी भी आप ब्रेड स्लाइस करें ना तो ब्रेड कटर एक आती है, नाइफ आती है, आप ऑनलाइन भी मिलेगा, बेकरी की दुकान पे भी मिलेगी, वो ले लीजिए, उससे अच्छे से ब्रेड कटती है। तो हाँ, ये देखने में बहुत प्यारी और वाइट लग रही है पूरी। आप यकीन हो गया होगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। और हाँ, नेक्स्ट रेसिपी तो बहुत से लाइन लगी है, पर आप लोगों में से जिसे पसंद है तो नेक्स्ट रेसिपी आप कमेंट करना कि आपको कौन सी चाहिए। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करिए और हाँ कमेंट करिएगा। पहली बार आए हैं तो ये भी करिएगा कि मैं पहली बार आपका चैनल देख रही हूँ।
तो मैं कमेंट करिएगा तो मैं आपकी रेसिपी ज़रूर लाऊँगी, पर इस चैनल पर केवल मैं बेकरी सिखाती हूँ, केवल बेकरी बेकरी, क्योंकि श्याम बेकरी चैनल है। तो ये देखिए मैंने कट करके रेडी कर दिया और सारा मेज़रमेंट मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे, दे दूँगी, आप वहाँ से जाके देख लेना कितनी अच्छी मेरी ब्रेड बनी है। आप भी कमेंट करना। और चलिए तो कल फिर मिलते हैं नई रेसिपी नई वीडियो के साथ में।